तो एज अ व्यूअर जब हम किसी की haul video देखते हैं तो वो हम इसलिए देखते हैं कि हमें भी क्या पता कुछ पसंद आ जाए एंड उनका रिव्यू, उनका point of view जान के हम चीज़ें जो है वो परचेज़ कर लेंगे, है ना। और एज अ व्यूअर ना मैंने भी ऐसी काफ़ी सारे यूट्यूबर्स की वीडियोस देखी हैं जो कि meesho haul कर रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी अपने meesho से जो मतलब परचेज़ करना है वो परचेज़ करूँ एंड आपके सामने उसका रिव्यू शेयर करूँ। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है ना वो इतना भी कोई अच्छा नहीं है, ठीक ठाक टाइप्स है। तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसे मुझे meesho के clothes इतने ज़्यादा सुपर्ब नहीं लगे हैं। I am not saying कि सारे के सारे ही meesho ke kapde या फिर ज्वेलरी या जो भी मिलता है meesho से वो बकवास है। कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत अच्छी भी हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल भी वर्थ नहीं है आपके मनी के। इवन आप चाहे बिल्कुल सस्ती चीज़ भी परचेज़ कर रहे हो ना तो उतना भी क्यों पैसा वेस्ट कर रहे हो, है ना। मतलब जो है वो बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू रहेगी। तो यस, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ यार लाइक कर देना एंड ये वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना। तो yes, without any further do let's get started.
Okay जी, तो फर्स्ट ड्रेस की अगर मैं बात करूँ तो वो है ये ब्यूटीफुल सी फ्रॉक। आपने काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को रिव्यू करते हुए देखा होगा इसको, तो मैंने सोचा मैं भी इसको बाय करती हूँ एंड मैं आपके साथ ऑनेस्ट रिव्यू इसका शेयर करूँगी, ठीक है। तो अभी इसकी अगर हम स्लीव्स की बात करें तो पफ्ड स्लीव्स है ऊपर से एंड then elastic and then फिर से ब्रॉड ब्रॉडली ओपन हो जाती है स्लीव्स, ठीक है। तो दूसरी साइड पे भी सेम टू सेम है। और अगर मैं इसकी फ़िटिंग की बात करूँ तो फिटिंग भी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है फिटिंग में भी। और लास्टिक है, जैसे वेस्ट के ऊपर ना लास्टिक्स है तो वो काफ़ी अच्छा मतलब लुक दे देता है। बैक से कुछ इस तरह से दिखती है तो बैक से भी सही है, ओके है। और अगर आप चाहो तो आप इसको एज अ ऑफ शोल्डर भी पहन सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप इसको स्लीव्स को ना ऊपर भी कर सकते हैं। अच्छा, जो मुझे प्रॉब्लम लगी वो ये थी कि इसमें से ना काफ़ी ज़्यादा गंदी वाली स्मेल आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने काफ़ी बारी वियर किया है एंड उसके बाद वही उठाकर मतलब दूसरे कस्टमर को दे दिया। इवन जब मैंने ये वीडियो शूट करनी थी ना तब भी मेरे को ना इतनी गंदी स्मेल आ रही थी, ऐसा लग रहा था बस इसको मैं जल्दी से चेंज करूँ कपड़ों को, और मैं बहुत मुश्किल से ऐसे वीडियो बना रही थी। चाहे इसका प्राइस जो है वो थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन ही है, I know काफ़ी कम है, बट the thing is कि आप फ्रेश पीस तो दो ना, मतलब पुराना ही क्यों उठा कर दे दिया। लिटरली ऐसा लग रहा था जैसे पुराना ही कोई पीस उठाकर ना दूसरे कस्टमर को सेंड कर दिया। अच्छा, सेकंड ड्रेस की अगर मैं बात करूँ तो वो है ये चेक प्रिंट में बॉडी कॉन ड्रेस। इसका ना ऊपर से जैसे गला वगैरह बंद है और ये कुछ इस तरह से लुक देती है और ये भी नी से ना अबव है और इसका प्रिंट जो है वो चेक काइंड ऑफ प्रिंट है। बाकी इसकी जो आ, मतलब शेप वगैरह है ड्रेस की तो वो काफ़ी अच्छी है, बॉडी हगिंग है क्योंकि बॉडी कॉन ड्रेस है तो काफ़ी अच्छी फिटिंग मिल जाती है। अच्छा, अगर मैं इसकी स्लीव्स की बात करूँ तो ये स्लीवलेस नहीं है, थोड़ी सी स्लीव्स तो हैं ही इसकी और बैक से भी काफ़ी अच्छी लगती है। अच्छा, इसकी प्रॉब्लम मैं आपको बता देती हूँ। इसके जो ऊपर वाली चीज़ है ना, जैसे इसका गला आप देख ही सकते हैं बंद है। तो ये ना समर अप्रोप्रिएट ड्रेस नहीं है। दो ये नी से थोड़ी ऊपर है और मतलब वैसे भी कंफर्टेबल इसका मटेरियल था, फैब्रिक भी काफ़ी अच्छा था, बट यार ऊपर से अगर नेक बंद था ना तो काफ़ी गर्मी लग रही थी, मतलब मैं टॉलरेट नहीं कर पा रही थी गर्मी में इस ड्रेस को, क्योंकि ऊपर से ना ये काफ़ी बंद थी। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ब्रीदेबल फैब्रिक है, अगर आपको नेक से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो definitely go for it, but मेरे लिए ये अच्छी नहीं थी ड्रेस। तो अभी हम थर्ड ड्रेस की बात करें तो थर्ड ड्रेस जो है वो मुझे बहुत अच्छी लगी है। इसका जो है कलर काफ़ी अच्छा था, फाइन कलर है। नेक अगर मैं बात करूँ तो वी नेक है एंड uh, मतलब स्लीव्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जैसे मुझे पफ्ड स्लीव्स ही पसंद होती हैं तो वो यही वाली थी, मतलब थोड़ी खुली खुली टाइप स्लीव्स थी इसकी। और वैसे अगर मैं ड्रेस की बात करूँ तो रफल डिज़ाइन था, फ्रंट से रफल था एंड बैक से नॉर्मल था। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे ये ड्रेस एंड समर अप्रोप्रिएट भी है। एंड सबसे अच्छी बात ये है कि इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है। अच्छा, उसके बाद फ्लोरल काइंड ऑफ ड्रेस है तो अच्छी लगती है समर में भी वियर की हुई। और इसका कलर भी ब्लू फैमिली से बिलोंग करता है, जैसे लाइट सा ब्लू है तो चुभता भी नहीं है आँखों को अगर हम मतलब गर्मियों में भी वियर करें। तो ओवरऑल मुझे ये काफ़ी अच्छी ड्रेस लगी है और इसको मैं फाइव में से फोर एंड हाफ मार्क्स दूंगी और मुझे बहुत अच्छी लगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको कैसे लगी, ठीक है। बैक से ये कुछ इस तरह से दिखती है, अच्छी फिटिंग है इसकी, A line kind of dress है, तो मुझे बहुत अच्छी लगी है। मैं ना अपना ऑनेस्ट रिव्यू शेयर कर रही हूँ, जो मुझे लग रहा है ना वही मैं आपको बता रही हूँ कि आप अपना टाइम वेस्ट और पैसे वेस्ट मत करना, ठीक है। तो अभी हम फोर्थ ड्रेस की तरफ बढ़ते हैं। तो ये है कुछ इस तरह से। अच्छा, ये वाली जो ड्रेस है ना ये मुझे ऐसा ही लग रहा था जैसे घर पे पहनने के लिए ओके है, बाहर तो मैं डेफिनेटली इसको कैरी ना करूँ। और ऊपर से इसकी फिटिंग भी कुछ मेरे को अजीब सी ही लग रही थी, मतलब बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। और मतलब पैटर्न दो इसका अच्छा था तभी मैंने इसको बाय किया था, बट मुझे ना पर्सनली ऐसा लगा जैसे इसकी क्वालिटी अच्छी बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा लग रहा था जैसे कि ना मतलब पचास सौ रुपये की ये ड्रेस है और इससे इससे ज़्यादा तो बिल्कुल वर्थ नहीं करती ये, और मुझे बिल्कुल नहीं अच्छी लगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको कैसी लगी, ठीक है।
ओके जी, तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड uh, अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए एंड प्लीज़ यार keep supporting by sharing. Okay, bye bye and Takecare.